चामोर्षी यहां पंचयत समीती की वार्षिक आम बैठक शुक्रवार 13 मैं को दोपहर एक बचे संपन्न होई। अध्यक्षता देवराव होलीने की वार्षिक आम बैठक के नर्धारित समय से 12 घंटे बात शुरू हुई। पंचयर विस्तार अधिकारी एवं समू विकास अधिकारी प्रभारी मधुकर कालवंदे साहिक समू विकास अधिकारी बीबी वन खंडे पूर्व अध्यक्ष भावराव दोल्डीकर पूर्व क्रशी अध्यक्ष जिला परिशत प्रोफेसर रमेश बरसागडे बाचपत ताल पंच वसन चौथी के साथ तालुका के सरपंच और कारिकरतों पततकालिन बीडियो टिछकुले द्वारा अभधर भाषा का इस्तमाल करने का आरोप लगाया गया था जैसी रमेश बरसागडे प्रमोध भगत दिलिप चलक विनोध गौरकर ने इस मुद्धे को उठाया अंथ इस बीच मकान बस सेवा सडक मकान सुईकरत हो जाते हैं लेकिन जब धन नहीं होगा तो मकान कब बनेंगे हैं सवाल सुनापूर के उपसरपंच शेश्राफ कोहले और कड़ोली के सरपंच और विभिन गामवों के सरपंच ने भी उठाया था उपसरपंच ने आम बैटक में घरकुल से जुड़े मुद्धों को उठाया साथ ही पिछले अनुपालन मुद्धों पर चर्चा की गई और वार्शिक आम बैटक से अनुपस्थित रहने वाले अधिकारियों और करमचारियों के दो साल के वेतन व्रद्धी को नलंबित कर अपने का मुद्धा उठाया इस अफसरप विदायक डॉक्टर देवराव होली ने स्वतंद्रता अमरत महुतसफ के अफसरप जन सभा को संभोधित किया सभाकायोजन ग्राम विकास की समस्याओं के समधान के लिए किया गया था संचालन शिक्षा विस्तार अधिकारी और कुटे को धन्यवाद दिया चामोशी से बीसेन न्यूस के लिए बवन वर्टी वार की रिपोर्ट